Hello guys welcome to our new video. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सीट distribution की, मतलब कि U R S C S T E B C B C R C G D Q quota, जितने भी कोटाज हैं उसमें कितने सीट, कितने, किस कॉलेज में कितने सीट मिलते हैं उस पर हम लोग बात करेंगे। और ये जो पीडीएफ है ये पिछले साल का है, 2019 का BCECE का सीट distribution है। तो इस वीडियो से आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपका अगर E D, EWS में इतना तक रैंक है तो आपको आना ये कॉलेज मिल जाएगा। अगर ई डब्ल्यू DQ में इतना रैंक है या BC में इतना रैंक है या UR में इतना रैंक है तो आपको उस हिसाब से मिल जाएगा। तो इस वीडियो को, सीट distribution वाले वीडियो को जानने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू करें। चलिए, तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे, और एक बात मैं बता देता हूँ, देखिए इसमें क्या होता है ना कि एक तो हुआ कि आपका, आपका जो 10% टोटल सीट वैकेंट रहता है सेशन का, जो हम लोग को पता है, जो कि आप लोगों को प्रोस्पेक्टस में दिया रहता है टोटल, ठीक है, वो सीट है। लेकिन फर्स्ट ईयर में जो सब स्टूडेंट, अ, ट्वेल्थ के बाद जो एडमिशन लेते हैं तो उन लोगों का भी सीट खाली रह जाता है, या किसी का जॉब लग गया या कोई दूसरे कॉलेज में चला गया या किसी भी पर्पज़ से छोड़ दिया, तो उन लोगों का सीट जो वैकेंट रह जाता है तो उ-, वो सब भी सीट ऐड कर दिया जाता है BCECLE वाले स्टूडेंटों के लिए कि वो सब सीट भी भर जाए। तो इसके कारण क्या होता है कि सीट की संख्या काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। मान लीजिए कि आपका 6 ही सीट था मैकेनिकल में, एमआईटी में, तो आपका फिर 3 बच्चा अगर छोड़ चुका है वहाँ से तो टोटल आपका 9 सीट हो जाता है। और ऐसा होता है, ठीक है, हर सालों से ऐसा ही चले आ रहा है। तो आपका प्रोस्पेक्टस में जितना सीट दिया हुआ उससे कहीं ज़्यादा सीट आने वाला है, इतना तो आप कंफर्म रहिए, ठीक है। तो जैसा कि पिछले बार हम लोग देखते हैं कि 10% में हम लोगों को पता था कि देखिए यहाँ पे BCEC में <clears throat> अ, सिविल ब्रांच में टोटल 6 है, ठीक है, और भागलपुर में 6 है, सब जगह छः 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 छः, अ, भागलपुर वगैरह सबका सारा ब्रांच का छः छः सीट था टोटल, ठीक है। लेकिन फिर उसके बाद, अ, इस तरफ वाला फर्स्ट ईयर वाले लोगों का जैसे 3 सीट सिविल इंजीनियरिंग में खाली हो गया, फिर 1 सीट खाली हुआ, फिर 5 सीट खाली हुआ इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में 7 सीट खाली हुआ, कंप्यूटर साइंस में 10 सीट खाली रह गया। तो इससे क्या हुआ कि सीट की संख्या बढ़ गई, समझ रहे हैं ना। टोटल मान लीजिए BC भागलपुर में 30 सीट था सारे ब्रांचों को मिला के, तो टोटल और 26 ऐड हो गया उसमें, मतलब टोटल आपका 56 हो गया। समझ में आई बात। तो जो प्रोस्पेक्टस में आप लोगों को प्रोस्पेक्टस आप लोग डाउनलोड किए होंगे अगर, ठीक है, साइट से जाके या नहीं लिंक में मैं दे दूंगा, और ये वाला पीडीएफ भी मैं लिंक में दे दूंगा, ठीक है। Telegram ग्रुप ज्वाइन करिए, उसमें मिल जाएगा।
तो इससे हम लोग को यह पता चलता है कि सीट इंक्रीज होता है, ठीक है। तो जिनका भी थोड़ा रैंक पीछे भी आया है वो लोग उम्मीद मत हारिए, आप लोगों का एडमिशन हो जाएगा। इस बार बहुत चांस है। एक तो आप लोगों का कॉलेज डबल हो गया है, पहले मान लीजिए अठारह कॉलेज था तो इस बार तीस बत्तीस अड़तीस कॉलेज हो गया है, ठीक। और उसके ऊपर से जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन बहुत कम हुआ होगा, वो जो नया कॉलेज सब खुला है, ठीक है, और जो लास्ट के कॉलेजेस रह जाते हैं, इवन टॉप कॉलेजेस में भी सीट खाली रह जाता है, मैंने बताया क्यों, ठीक है। तो उसके कारण से आप लोगों का सीट लगभग दोगुनी हो जाती है। पिछले बार भी कुछ ऐसा ही हुआ था और उसके पिछले बार भी ऐसा ही हुआ था। तो आप लोग इस वीडियो को देखिए, और जिनका भी रैंक आया है EWS में, OBC में, तो आप लोग देखिए कि कितना सीट किस ब्रांच का किस कॉलेज में कैसे कैसे रहता है, ठीक। तो पहले आप देखिए भागलपुर कॉलेज का मैं पहले यहाँ बात कर ले रहा हूँ, ठीक है। ये जो है इतना दूर तक ये भागलपुर कॉलेज का है, तो इसमें हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक। तो सिविल इंजीनियरिंग में, ठीक, सिविल इंजीनियरिंग में UR से अनरिजर्व से पाँच था और SC से वन। तो अगर आपका रैंक SC से अगर वन होता, मान लीजिए आप आप समझिए कैसे एडमिशन का प्रक्रिया होता है, ठीक है। आपका मान लीजिए SC से अगर रैंक वन है, भले ही आपका रैंक ट्वेल्व क्यों ना हो जनरल से, तो पहला सीट आपको सिविल इंजीनियरिंग में मिल जाएगा आपका कोटा से, समझ में आई। या EBC वन है तो आपको भी मिल जाएगा, क्योंकि एक सीट EBC के लिए भी है, ठीक है। तो ये हुआ, ये दोनों का सम करके मैं बता रहा हूँ, ये तो आपका टेन परसेंट टोटल है, ठीक। और ये जो आपका हुआ पिछले साल जितना वैकेंट रहा था, तो, तो हर साल उसी हिसाब से चेंज होते रहता है, कितना सीट वैकेंट रहा नहीं रहा, तो उस उसका एक एवरेज डाटा ऐसा ही कुछ होता है, ठीक। तो उसी में हम लोग जानने का देखेंगे, जानने का कोशिश करेंगे कि दो सीट आपका जनरल में रहा, SC का एक सीट रहा, EBC का एक सीट और BC का एक सीट रहता है, EWS का एक सीट, तो कुल मिला के छः सीट ऐसे होता है सिविल इंजीनियरिंग में। अब समझ में आया, भागलपुर का जो छः सीट है सिविल इंजीनियरिंग का, वह कुछ इस प्रकार से बटा हुआ है कि दो जनरल, एक SC, ST एक भी नहीं, EBC में एक, BC में एक। यहाँ पे आप गौर करिए ये वाले में सेक्शन में वैसे ही आपका सीट बटा हुआ रहता है। तो चूंकि इस सेक्शन के कारण आपका सीट बढ़ गया, तो आप लोगों को कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाता है कि पाँच UR में एक, SC में, EBC में एक, BC में एक और EWS में एक, तो टोटल आपके हो जाते हैं नौ, ठीक है ना। DQ की एक सीट रहती है वहाँ पे। आई इतनी बात समझ में। उसी प्रकार से आप लोग खुद तेज है, mechanical, electrical, electronics, computer science, ये सब की भी जानकारी आप लोग समझ गए होंगे कैसे हुआ है, बताने की तो ज़रूरत नहीं होगी ना, तब भी चलिए आपको समझा दे रहा हूँ अभी फिर से कि जो भी आपका रैंक हुआ। चलिए अब हम लोग ना इस MIT वाले में देख लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे एमआईटी वाले मैं आप लोग को फिर से दिखा देता हूँ, ठीक। तो एमआईटी की मान लीजिए आप मैकेनिकल ब्रांच लिए, चलिए, ठीक है। तो ये जो इतना सेक्शन हुआ ये वाला, ये वाला तो आपका पिछले साल वाला, ठीक है, कितना खाली रह गया वो तो आपका ऐड होगा, ठीक। ये वाला जो रहा ये आपका हक का सीट है जो 10% आपको ए के यू आपको रिजर्व रखती है लेटरल एंट्री वालों के लिए, छः छः सीट। तो उसमें से दो सीट यू आर वालों के लिए, ठीक है, एक सीट हो जाती है आप लोगों को BC वालों दिया हुआ है ऊपर में, आप लोग देख लीजिए यहाँ पे SC वालों के लिए, ठीक है ना। देखिए मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ इसे, अब समझ में आ रही है। चलिए, तो इसी प्रकार से आप लोग समझ रहे होंगे कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और एक सीट BC वालों के लिए, एक सीट EWS के लिए, तो इस प्रकार से छः सीट हुआ वहाँ पे। तो यही डाटा पूरा दिया हुआ है और हर साल ऐसा ही होता है एडमिशन। पर फर्स्ट डे आप जाइएगा, मतलब पहले तो ऑफलाइन होता था, इस बार ऑनलाइन होने वाली है। तो सीट आप लोगों को पर्याप्त रहेगा, घबराने वाली बात नहीं है। और बहुत आदमी कमेंट नहीं किए हैं, बहुत बच्चे कमेंट नहीं किए हैं, कमेंट आप लोग कर दीजिए, आपके लिए ही फ़ायदा होगा। और मैं एक पोल रख दूंगा किसको कितना कैसे कैसे ब्रांच में चाहिए, या telegram पे पोल रखा हुआ है, आप लोग जाके उसमें वोट ज़रूर करिए। चलिए, तो जैसा कि एमआईटी का हम लोग देख सकते हैं कि टोटल जो था हम लोगों का 28 सीट था, ठीक है, लेकिन 11 सीट फर्स्ट ईयर वालों का ऐड होके 39 सीट हो गया। समझ में आई बात? तो यही ऐड ऐड होते जाता है। तो इससे क्या होता है ना कि मान लीजिए आपका टोटल तीस सीट जैसे इस बार नौ सौ साढ़े नौ सौ के लगभग में है, तो वो बढ़ के कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ सत्रह सौ हो सकता है। तो इससे क्या होता है कि लगभग जिसका सत्रह सौ रैंक भी होगा उसको भी कोई ना कोई ब्रांच किसी कॉलेज से लास्टली मिल ही जाएगा। समझ में आया ना? तो लेकिन अगर इसको ब्रांच सिलेक्शन करना है, मैकेनिकल लेना है, ये लेना है, सिविल लेना है, ठीक है, उनका रैंक 500 है, उनको टॉप कॉलेजेस में चाहिए, तो यह डिपेंड करता है कि जो टॉप किए हैं 500 स्टूडेंट, ठीक है, तो उसमें कितने विद्यार्थी सिविल लेना चाहते हैं। ऐसा भी होता है, लेकिन सिविल का क्रेज़ थोड़ा ज़्यादा है, आप लोग ये समझिए। और इनफैक्ट क्या करते हैं ना, मैकेनिकल या और भी ब्रांच वाले भी क्या करते हैं कि सिविल ही ले लेते हैं, तो इसीलिए इसी के कारण सिविल का थोड़ा क्रेज़ बढ़ा हुआ है। और इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग ये लोग तो मतलब जैसे कि आप इलेक्ट्रिकल नहीं मिला जिसको, वैसे तो पिछले बार का तो सिनेरियो अलग था, इस बार आप लोग को मिल जाएगा, दिक्कत वाली बात नहीं है। तो वो लोग इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स ले लेते हैं या इलेक्ट्रॉनिक्स वाले इलेक्ट्रिकल ले लेते हैं, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से कुछ होता है। और जिनको नहीं मिलता है वो ऐसा भी विद्यार्थी है कि अब वो लोग एम आई टी में ही पढ़ना है उसको, तो लेदर टेक्नोलॉजी ले लिया, समझ रहे हैं बात।
चलिए तो इसी प्रकार से आप लोग देखिए कि कैसे सीट फिलअप होता है वहाँ पे। मुझे ऐसे ही सीट वहाँ पे रखा हुआ होता है, बड़ा सा डेस्क में तो रखा हुआ रहता था। खैर अब तो अब तो ऑनलाइन होने वाला, लेकिन इसी तरह से रहेगा सब कुछ। देख लीजिए आप लोग, पढ़ लीजिए, क्योंकि ये वाला जो फाइल है आपको अब कहीं मिलने वाला नहीं है, ठीक है। इस बार तो ऑफलाइन है, ऑनलाइन है काउंसलिंग, तो ये ऑफलाइन डेटा आपको कहीं नहीं मिलेगा, जो है पिछले बार वाला ही है, और कहीं अभी ये वाला पीडीएफ मिलेगा नहीं। तो आप ये पीडीएफ को नीचे डिस्क्रिप्शन है उस पर डाउनलोड कर लीजिए telegram ग्रुप ज्वाइन करके, ठीक है ना। और telegram ग्रुप ज्वाइन करिएगा, आप लोगों को फ्यूचर में बहुत फ़ायदा होगा। मैथ है, बायोलॉजी है, और भी बहुत सब्जेक्ट है। सिविल वालों का आठ सब्जेक्ट, नेक्स्ट में तो फिर दस सब्जेक्ट है, ठीक है ना। बहुत दिक्कत होने वाली है, तो टच में रहिएगा, आपका फ़ायदा है, बाकी आप लोग खुद समझदार हैं, ठीक है ना। उसके बाद गया का जैसा सीन है, फिर मोतिहारी का है, तो ये सब कॉलेज में तो और ज़्यादा सीट्स रहती हैं, क्योंकि ये सब जैसे मोतिहारी हुआ, ये सब कॉलेज में फिर लड़के लोग ज़्यादा छोड़ते हैं, या फिर कोई सेकेंड काउंसलिंग करवा लिया, समझ रहे हैं ना, या कोई सेकेंड काउंसलिंग करवा के फिर थर्ड काउंसलिंग करवाया, या कोई डॉक्यूमेंट वगैरह जमा किया फिर लेकिन कहीं जॉब लग गया, तो ऐसा बहुत होता है। इनफैक्ट कि लेटरल एंट्री में ही होता है, तो ये तो खैर साठ सीट वाली बात है, ठीक है ना। और पिछले साल काफ़ी सीट खाली रह गई थी, जैसे कटिहार हुआ, पूर्णिया हुआ, मतलब मात्र आठ नौ कॉलेज टॉप फिल हुआ, बस बंद। उसके बाद कॉलेज फिल ही नहीं हुआ स्टूडेंट लोग का। सिविल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, सिविल वाले भर जाते हैं धड़ाक, सिविल में बहुत रेस है, ठीक है। तो इस बार कब तो पता नहीं, हर साल से वही होता आ रहा है कि सिविल के लिए आपको और अच्छा करना पड़ता है। और देखिए इस बार क्या सिनेरियो रहता है, इस बार कौन टॉप किए होंगे, कौन से ब्रांच वाले टॉप 500 में आए होंगे, उस हिसाब से होता है, ठीक है ना। तो उस हिसाब से सीट था, जैसे पिछले बार मान लीजिए 460 सीट था, ठीक है ना, तो इतना बढ़ के हो गया था कि लगभग 800 साढ़े आठ सौ तक चला गया था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि इस बार साढ़े नौ सौ सीट है तो कितना जाएगा। ऊपर से क्या है कि ऑनलाइन काउंसलिंग है, इसका फ़ायदा क्या होगा आप लोगों को, आप बताइए। ऑनलाइन काउंसलिंग जो है इसका फ़ायदा क्या होगा कि अगर जो सीट आपका वैकेंट रह गया फर्स्ट काउंसलिंग में, तो सेकेंड काउंसलिंग भी आप हो सकता है, ये पॉसिबल है, और सरकार खुद चाहेगी कि करवाएं, ठीक है ना। नहीं तो सरकार इतनी बेवकूफ़ नहीं थी कि आप लोग को फिर से रजिस्ट्रेशन करवाती, फ्रेश कैंडिडेट करके आपका नोटिस आया था ना, तो क्योंकि बच्चे लोग फॉर्म ही उतना नहीं भरे थे, ठीक। तो बहुत सारे बच्चे हुए जो लास्ट में फॉर्म भरे अक्टूबर टाइम में, फिर नौ मतलब सितंबर वगैरह में भरे और अक्टूबर में एग्ज़ाम दिए, ठीक है ना। तो वैसे ही आप लोगों का काउंसलिंग होगा, फर्स्ट होगा, सेकंड होगा। जिन विद्यार्थियों को फर्स्ट काउंसलिंग में नहीं मिल पाया, मान लीजिए एमआईटी वगैरह या इस टाइप से कि, तो सेकंड काउंसलिंग में प्रयास करिएगा, ठीक है।
तो होप कि ये सब हो, और मुझे तो हंड्रेड परसेंट लगता है कि होगा ही, क्योंकि ऑनलाइन काउंसलिंग है तो फिर कोई बात ही नहीं बनती है, ठीक है ना। तो उसमें टाइम भी लगने का कोई ज़रूरत नहीं, तुरंत हो जाएगा। तो आप कुछ ये सब डेटा देख लीजिए, ठीक है, देख लीजिए। BCECLE, उसके बाद दरभंगा है, नालंदा है, तो इसी रेशियो में सीट भी इसी टाइप से भरा था। मैंने टॉप टेन कॉलेज वाली वीडियो डाल दिया हूँ, वो जाके चेक करिए। seat availability वाली भी डाल चुका हूँ, और, और भी बहुत सारे वीडियो डाल चुका हूँ। जो जो आपको ज़रूरी है वो सब देखिए। और इंजीनियरिंग मैथ पढ़ना है वो वाला वीडियो भी डाला हूँ। इंजीनियरिंग मैथ पढ़ना है क्योंकि बच्चे अक्सर फेल करते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, उस पर जाके देखिए। उसमें अगर कौन ब्रांच है आपका, देखिए सब ब्रांच का इंजीनियरिंग मैथ का syllabus अलग-अलग है, तो आप लोग कोशिश करिए कि अपना ब्रांच बताइए, उस हिसाब से जिसका कम्युनिटी थोड़ा ज़्यादा होगा, मान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक्स वाले नहीं हुए ज़्यादा, तो उन लोगों का क्लास लेने से फिर फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अगर आप लोग हैं अच्छे खासे स्टूडेंट तो फिर पढ़ाने में भी मज़ा आता है, ठीक है। तो आप लोग वहाँ पे जाके कमेंट करिए। और ये सब वीडियो में आप लोग जैसा मैं बोलता हूँ आप लोग बस आ, कितना टाइम लगेगा, बस एक दो मिनट तो लगता है, आप कमेंट करिए अपना निकल जाइए फिर, ठीक है। और भी देख लीजिए नालंदा का क्या सीन था, ठीक है। नालंदा में जैसे आपको देखिए कितना ज़्यादा फ़र्क आ रहा है, ये सब जैसे आप नीचे जाते जाएंगे वैसे वैसे उतना सीट होता जाएगा, बढ़ता जाता है। फर्स्ट ईयर में छोड़ देते हैं बच्चे, तो बत्तीस टोटल सीट आपको ये वाला छपरा में था, ठीक है। ये छपरा में आपको बत्तीस सीट टोटल फर्स्ट ईयर वाला ऐड हुआ, मतलब टोटल आपका चौबीस ही सीट होता है छः छः करके, लेकिन बत्तीस सीट ऐड होने की वजह से टोटल फिफ्टी सिक्स हो गया। तो इससे क्या हुआ कि UR में जहाँ दस था तो वहाँ इक्कीस हो गया, समझ में आ रहे हैं ना। जहाँ BC में इतना, जहाँ SC में, SC में चार था, उधर चार इधर भी रहा, तो SC का खैर वो नहीं बढ़ा। तो टोटल आप लोगों को इतना समझ में आ रहा होगा, मैं बहुत ज़्यादा ही एक्सप्लेन करके बता दिया और मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की अब ज़रूरत है। आप लोग बाकी खुद समझदार हैं। ये वीडियो आप मैं पूरा स्लाइड कर देता हूँ, और पीडीएफ चाहिए तो लिंक में जाके ज्वाइन करिए telegram ग्रुप। समझ में आई बात? तो और बच्चे बहुत सारे बोल रहे थे कि उन लोगों को ऐसा कॉलेज लेना है जहाँ से कि गेट का तैयारी कर सकूँ। तो देखिए आपका बहुत सारा कॉलेज ऐसा है जहाँ पे आप गेट का तैयारी कर सकते हैं, और आप लोग पे भी डिपेंड करता है, ठीक है, कि आप लोग किस तरह से ट्रीट करें। आप लोग एक बात बताइए, पॉलिटेक्निक में आए तो कितने बच्चे पटना में भी जाके पढ़ते थे, ठीक है, कोई टेक्निकल क्लास में पढ़ रहा है, कोई वहाँ पढ़ रहा है, तो ऐसा नहीं है अटेंडेंस का आ, वो सब आप लोग मैनेज कर सकते हैं। लेकिन हाँ, बीटेक में ना थोड़ा फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर जैसे एडमिशन होता है तो उसमें प्रॉब्लम होता है, तो आप लोग का ग्रुप पे भी डिपेंड करता है। लेकिन जहाँ से ऐसा प्रथा चला आ रहा है वो सब ये सब कॉलेज है, मधेपुरा, बेगूसराय, इस ये सब समस्तीपुर वगैरह, यहाँ पे आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। और टॉप कॉलेज जैसे है कि भागलपुर, यहाँ पे भी टीचर लोग आपको चाहते हैं कि आप गेट क्रैक करें तो आप लोगों को हेल्प करते हैं कि हाँ बेटा जाओ तुम बाहर पढ़ सकते हो। मतलब इस टाइप से एक भावना रहती है कि आपको आगे बढ़ाने की, ना कि यहाँ रहो तुम सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस बनाओ, हम तुमको ना भी पढ़ाएँ तो तुम डेली आओ अटेंडेंस बनाने, ऐसा नहीं है वहाँ पे। लेकिन एमआईटी में फिर क्लास वगैरह करना पड़ता है, लेकिन जो टॉपर होते हैं फिर वो भी होता है ना, अब किसी को जिद है तो वो निकल ही जाता है, ठीक है। तो आप लोग ये चीज़ समझ लीजिए। और जिनका जिधर अगल बगल में हो, जिनका ईस्ट साइड घर हो, तो ईस्ट साइड में कोशिश करिए कि कॉलेज लेने का ऐसा जहाँ पे आप बस नाम के लिए मतलब है। और अगर आपका टॉप रैंक नहीं है तो टॉप रैंक है तो आप ज्वाइन करिए। मैं बता चुका हूँ ये सब, एक ही बात बार बार बोलने में सही भी नहीं लगता है, और ठीक है ना। तो ये आप लोग ध्यान में रखिए। बहुत सारा कॉलेज है, ऐसा नहीं कि मात्र एक कॉलेज है, दो कॉलेज है। हाँ, लेकिन कुछ कुछ ऐसा कॉलेज है जैसे आपको कटिहार में, ठीक है ना, कटिहार में क्या था कि आपको अटेंडेंस आना पड़ेगा, भले ही पढ़ाए या नहीं पढ़ाए, समझ में आ रहा है ना। लेकिन पूर्णिया में कुछ उस प्रकार का नहीं था। पूर्णिया में कुछ बच्चे आते भी थे, क्लास चलता है, आपको आना है आइए, आपको अगर बाहर पढ़ना है तो वो भी अब स्टूडेंट करते थे, ठीक है ना। तो ऐसा होता है, मेनली ऐसा इसलिए किया जाता है। और भी जो नए कॉलेजेस होते हैं कि वहाँ पे स्टूडेंट आते नहीं हैं, तो वहाँ पे अगर ऑडिट वगैरह चेक करने वाले आते हैं तो उनको स्टूडेंट नहीं दिखती है, तो वो सब बात हो जाती है। तो इतना बात आप लोगों को समझ में आ गया होगा BCEC के बारे में कैसे क्या होता है। और भी अगर आप लोगों को जानकारी चाहिए, कुछ भी आप लोगों को और एक्स्ट्रा जानकारी चाहिए कि ये कैसे होता है, ये कैसे होता है, EWS में कितना रैंक, तो आप खुद से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, या नहीं तो मैं खुद बताऊंगा ही बताऊंगा। सारे कमेंट का मैं रिप्लाई देता हूं, ठीक है। जो भी अच्छे से पूछते हैं, जो भी, और क्वेश्चन आप लोग अधूरा करते हैं तो अधूरा मत करिए, पूरा एक बार में ही कोशिश करिए कि अच्छे से आप बताएं, ठीक है। और भी डॉक्यूमेंट वगैरह जिनका भी है, मैं बार बार कह रहा हूँ निकलवा लीजिए, नहीं तो फिर प्रॉब्लम होगा। मतलब आपको भगाया तो नहीं जाएगा, लेकिन आपको इतना विद इन इतना डेज़ के लिए आपको लाना पड़ेगा, नहीं तो फिर वही दिक्कत होता है कॉलेज से। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं ख़त्म, ठीक है। ये पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम से जो ले लीजिएगा, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया। चलिए धन्यवाद।